Hello friends, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, कंप्यूटर से रिलेटेड अपन ने जो क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर रखी है उसके 100 क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर चुके हैं। देखिए 101 नंबर क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। कौन सा यहाँ पर इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है? देखिए माउस और कीबोर्ड को आप सभी जानते हैं, ये इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा जो जॉयस्टिक है, जॉयस्टिक भी एक इनपुट डिवाइस होता है। वीडियो गेम वगैरह खेलने के लिए इसको काम में लिया जाता है। जब भी आप अपनी कंप्यूटर डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर किसी भी करेक्टर को मूव करवाते हैं तो जॉयस्टिक की का प्रयोग वीडियो गेम के अंतर्गत किया जाता है। तो ये भी एक प्रकार के इनपुट डिवाइस होती है, जबकि प्रिंटर जो है वो एक प्रकार की आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस ये नहीं है, इसलिए प्रिंटर इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कंप्यूटर का हृदय कौन सा है? तो कंप्यूटर का हृदय तो शायद आप सभी को पता है, सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग जो यूनिट है वो कंप्यूटर का हृदय कहलाता है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है और नीचे आपको कूट दे रखे हैं, उनके आधार पर आपको चयन करके बताना है। देखिए यहाँ पर सूची फर्स्ट में देखिए लेफ्ट क्लिक, लेफ्ट क्लिक से क्या होता है? सिलेक्ट आइकन, लेफ्ट क्लिक से किसी भी आइकन को सिलेक्ट किया जाता है। राइट क्लिक से ओपन समथिंग, राइट क्लिक से क्या होता है? ओपन समथिंग, किसी भी चीज़ को ओपन करना होता है तो अपन राइट क्लिक का प्रयोग करते हैं। और इसके अलावा देखिए डबल क्लिक, डबल क्लिक जो होता है वो कंटेंट मेन्यू के लिए काम में लिया जाता है। और ड्रैगिंग तो ये मूव दी आइकन के लिए, किसी भी आइकन को एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करवाना है तो ये ड्रैगिंग का प्रयोग करके किया जाता है। तो दो तीन चार और एक, तो दो तीन चार एक, देखिए कौन से ऑप्शन में दे रखा है, दूसरे ऑप्शन में दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर कंट्रोल एवं शिफ्ट, ये किस प्रकार की कुंजियाँ हैं? कंप्यूटर का जो कीबोर्ड होता है उसमें कंट्रोल और जो शिफ्ट कुंजियाँ आपको दी हुई होती हैं, ये मॉडिफायर प्रकार की कुंजियाँ होती हैं। मॉनिटर का जो रेजोल्यूशन होता है वो जितना ज़्यादा होता है पिक्सल उतने ही नज़दीक होते हैं, यानी कि जो कंप्यूटर स्क्रीन आपका होती है डेस्कटॉप स्क्रीन, वो छोटे-छोटे पिक्सल से मिलकर बनी होती है, तो उसका रेजोल्यूशन जितना ज़्यादा होगा पिक्सल उतने ही आपके वहाँ पर नज़दीक होंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन से कंप्यूटर उपकरण विंडोज़ के द्वारा स्वचालित रूप से पहचाने जाते हैं? तो प्लग एंड प्ले प्रकार के जो उपकरण होते हैं वो विंडोज़ के द्वारा स्वचालित रूप से पहचाने जाते हैं। लेजर प्रिंटर है, तो लेजर प्रिंटर किस प्रकार के प्रिंटर का उदाहरण है? ये पेज प्रिंटर का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा संकेत यंत्र नहीं है? कौन सा संकेत यंत्र नहीं है? तो संकेत अपन माउस से किसी भी पॉइंट को अपन यहाँ पर संकेत के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं। पेन इनपुट भी है और ट्रैक बॉल भी है, लेकिन कीबोर्ड किसी भी प्रकार का संकेत यंत्र का उपकरण नहीं होता, तो ये कीबोर्ड इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा motherboard form factor twenty pin connector प्रयोग करता है? कौन सा motherboard form factor twenty pin connector प्रयोग करता है? तो ए टी एक्स इसका आंसर हो जाएगा। देखिए ये 2019 में एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक हार्ड ड्राइव का प्रकार नहीं है? कौन सा आंतरिक हार्ड ड्राइव का प्रकार नहीं है, यानी कंप्यूटर के सीपीयू के अंतर्गत वो पहले से इनबिल्ट नहीं होता। तो यूएसबी, यूएसबी जो होती है वो आप सभी जानते हैं, भली भांति से परिचित होंगे। ये एक पेरिफेरल डिवाइस के रूप में काम में करती है, ये इंटरनल यहाँ पर हार्ड ड्राइव का प्रकार नहीं होता। इसके अलावा I D E, S C, S I और ई I D ये तीनों ही आंतरिक हार्ड ड्राइव होते हैं, लेकिन यूएसबी एक प्रकार का पेरिफेरल डिवाइस है, ये बाह्य कनेक्ट होता है।
पेन ड्राइव कनेक्ट होती है, पेन ड्राइव जो है वो आपकी कहाँ पर कनेक्ट होती है? यूएसबी पोर्ट के अंतर्गत ये कनेक्ट होती है। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए हैं, इसलिए आने वाले एग्जाम के लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। देखिए कौन सा सॉफ्टवेयर स्कैन किए गए टेक्स्ट को संपादन योग्य टेक्स्ट में अनुवादित कर देता है? तो ऑप्टिकल जो करेक्टर रीडर है, यहाँ पर आपको देखिए स्कैन किए गए टेक्स्ट का प्रयोग हो रहा है, तो ऑप्टिकल करेक्टर रीडर OCR इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रंगीन मॉनिटर में रिफ्रेश बफर को यह भी कहते हैं, जो आपका रंगीन मॉनिटर होता है उसमें रिफ्रेश जो बफर होता है इसको पिक्स मैप के नाम से भी जाना जाता है। वह डिवाइस जो कि हस्तलिखित छापों को कंप्यूटर इनपुट के लिए कोडित करेक्टर में परिवर्तित करता है उसको डिजिटाइजर के नाम से जाना जाता है। निम्न में से किस प्रकार के प्रिंटर से प्रिंटिंग रिबन काम में आती है? किस प्रकार के प्रिंटर से प्रिंटिंग रिबन काम में आती है? तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से ये काम में आती है। ये कंप्यूटर का जो प्रिंटर होता है उसी का प्रकार है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। किसी छपे हुए चित्र या फिर टेक्स्ट को डिजिटल रूप में तथा डिजिटल चित्र या टेक्स्ट को छपे हुए रूप में लाने के लिए प्रयुक्त जो उपकरण होता है वो क्रमशः कौन सा है? यानी कि पहले तो किसी भी चित्र या टेक्स्ट को डिजिटल रूप में कौन करता है? स्कैनर करता है। उसके बाद में किसी भी डिजिटल जो चित्र होता है या फिर टेक्स्ट होता है उसको छपे हुए के रूप में प्रिंटर करता है। तो पहले तो स्कैनर और उसके बाद में प्रिंटर, इस तरीके से क्रमशः आपको उत्तर बताना था। तो स्कैनर और प्रिंटर इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइसेस का उचित समूह कौन सा है? यानी कि इनपुट डिवाइस इनमें से कौन से है वो आपको बताना है। तो स्कैनर अभी अपन ने बात की है, किसी भी छपे हुए टेक्स्ट या फिर जो आपका कोई भी चित्र होता है उसको डिजिटल रूप में, तो ये स्कैनर हो ही जाएगा। M I C R magnetic ink character reader ये आपका बैंक वगैरह में काम में लिया जाता है। इसके अलावा टच स्क्रीन, इससे आप सभी परिचित हैं। तो ये वो इनपुट डिवाइस हैं जो कि उचित समूह के रूप में यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। यूएसबी पोर्ट का तात्पर्य क्या है? यानी कि यूएसबी की फुल फॉर्म आपसे पूछी है, तो यूनिवर्सल सीरियल बस पोर्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, यानी कि वो इनपुट डिवाइस है। और थोड़ी देर पहले अपने बात की थी जॉयस्टिक का प्रयोग जो है वो वीडियो गेम वगैरह खेलने के लिए काम में लिया जाता है, इसलिए ये एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस का प्रकार है। इनमें से कौन सा मेल नहीं खाता? देखिए माउस जो है, प्रिंटर है, कीबोर्ड है, ये तीनों ही कंप्यूटर के भाग हैं, जबकि केंद्रीय संसाधन इकाई ये यहाँ पर इनसे मेल नहीं खाता, क्योंकि ये अपने आप में किसी उपकरण के भाग हैं, जबकि केंद्रीय संसाधन इकाई इसका उपकरण का भाग नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक साधन जो एक समय में एक करेक्टर प्रिंट करती है, एक साधन जो कि एक समय में एक ही करेक्टर प्रिंट करती है उसको डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के नाम से जाना जाता है। एक समय में ये एक ही किसी करेक्टर को प्रिंट करने का कार्य करता है। ये आप मुख्य रूप से जो कोर्ट होता है जुडिशरी, उसमें इस प्रकार के प्रिंटर जो है वो काम में आपने लिए देखे होंगे। कीबोर्ड इस तरह एक यंत्र है। कीबोर्ड जो है वो कौन सी प्रकार का यंत्र है? तो कीबोर्ड आप सभी को पता है एक इनपुट डिवाइस है। एक पिक्सल होता है, एक जो पिक्सल होता है वो किसी भी तस्वीर का सबसे छोटा ढूँढने वाला भाग होता है, यानी कि जो तस्वीर होती है वो छोटे छोटे पिक्सल से मिलकर बनी हुई होती है। तो जो एक पिक्सल होता है वो किसी भी तस्वीर का सबसे छोटा ढूँढने वाला भाग होता है। जितने ज़्यादा पिक्सल्स होंगे उतनी ज़्यादा वो तस्वीर में क्लियरिटी होगी। जो प्रोग्राम एक सिस्टम के फंक्शन को दूसरे सिस्टम के ऊपर नकल करेगा उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे एम्यूलेटर के नाम से जाना जाता है। कैप्स लॉक जैसे कीबोर्ड के फीचर को शुरू या बंद करने के लिए बटन को क्या कहते हैं? तो देखिए जो आपका कैप्स लॉक होता है, ठीक है, कैप्स लॉक जो की होती है कंप्यूटर के कीबोर्ड में उसको टोंगल की के नाम से जाना जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जूनियर अकाउंटेंट में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2015 में, इसको आप ध्यान में रखना। कैप्स लॉक टोंगल की का प्रकार है। पिक्सल्स किसके साथ जुड़ा हुआ होता है? जो पिक्सल्स होते हैं वो ग्राफिक्स के साथ जुड़ा हुआ होता है। कंप्यूटर सिस्टम में कौन सी युक्ति कीबोर्ड के विपरीत कार्य करती है? यानी कीबोर्ड जो होता है वो आपका इनपुट डिवाइस है, जबकि प्रिंटर जो है वो आपकी आउटपुट डिवाइस है। इसके अलावा जॉयस्टिक है, ट्रैक बॉल है, माउस, ये तीनों ही आपकी इनपुट डिवाइस हैं, जबकि कीबोर्ड भी इनपुट है लेकिन प्रिंटर आपकी क्या हो जाएगी, आउटपुट डिवाइस है, इसलिए बिल्कुल इसके अपोजिट कार्य करती है। सेलेरॉन, पेंटियम और कोर ये क्रम प्रारूप हैं, तो ये कंप्यूटर के प्रोसेसर के प्रकार हैं। जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो वह क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो वह जो क्रमादेश है वो रैम, रैंडम जो एक्सेस मेमोरी होती है उसमें अटक जाता है। एम एस एक्सप्लोरर में हम किस प्रकार आइकन्स को अरेंज कर सकते हैं? जो एम एस एक्सप्लोरर है उसमें हम किस प्रकार से जो आइकन्स होते हैं उसको अरेंज कर सकते हैं? तो उसको बाय नेम यानी कि नेम के हिसाब से भी अरेंज कर सकते हैं, वो टाइप के प्रकार किस प्रकार के टाइप्स हैं उसके प्रकार से अपन उसको अरेंज कर सकते हैं, और साइज यानी कि सबसे बड़ी साइज से छोटी साइज़ की ओर चलना है या फिर सबसे छोटी साइज से जो किसी भी फाइल का बड़ी साइज़ है उसकी ओर चलना है, उस प्रकार से भी अपन उसको अरेंज कर सकते हैं। इसलिए उपयुक्त तो सभी इसका आंसर हो जाएगा। M P E G, M P E G की फुल फॉर्म क्या होती है? तो देखिए motion picture expert group, motion picture expert group, ये एम पी ई जी की फुल फॉर्म होती है। स्क्रीन सेवर को बदलने के लिए कंट्रोल पैनल में आइकन होता है। जो आपकी कंप्यूटर का डेस्कटॉप होता है उसमें जब आप कार्य करना बंद कर देते हैं तो कुछ समय के बाद में, एक निर्धारित समय के बाद में आपकी डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर एक स्क्रीन सेवर चलने लग जाता है। उस स्क्रीन सेवर को अगर आपको चेंज करना है तो कंट्रोल पैनल में जाकर आप कौन से आइकन के ऊपर ओके करते हैं, डिस्प्ले आइकन के ऊपर ओके करते हैं। देखिए टूल टिप टेक्स्ट है, टूल टिप ये टेक्स्ट है, टूल टिप टेक्स्ट अस्तित्व में ही नहीं होता है। एमडीआई में, एमडीआई में क्या होता है, सारी विंडोज एक सिंगल विंडो के नीचे होती हैं, मॉडल विंडोज़ के अलावा। एमडीआई में सारी विंडोज़ एक सिंगल विंडोज़ के नीचे होती हैं।
एमडीआई में हानिकारक है, तो एमडीआई में हानिकारक क्या है? देखिए वर्तमान में विंडोज़ की कम जानकारी ये भी हानिकारक नहीं है, सामग्री ओवरलैप ये हानिकारक नहीं है, उपरोक्त दोनों भी नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? तो अर्धचालक लेजर प्रयुक्त होता है। यूपीसी यानी कि यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड स्वीकार किया गया है, तो ये बार कोड को बदलने के लिए यूपीसी यानी कि यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड स्वीकार किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह है हार्डवेयर का है? हार्डवेयर का समूह इनमें से कौन सा है? तो स्कैनर आप सभी को पता है एक हार्डवेयर उपकरण है, मॉनिटर ये भी आप सभी को पता है, माउस है और प्रोसेसर, ये सभी एक हार्डवेयर के प्रकार होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु हार्डवेयर तकनीक का हिस्सा है? हार्डवेयर तकनीक का हिस्सा इनमें से कौन सी है? तो मैजिक लालटेन ये होती है, अधिगम पैकेज ये नहीं होता, वीसीआर होता है और ओवरहेड प्रोजेक्टर भी होता है, यानी कि पहला, तीसरा और चौथा ये आपके हार्डवेयर तकनीक के हिस्सा होती हैं। प्रिंटर की गुणवत्ता का मापक क्या है? यानी कि जो प्रिंटर है वो कौन सी क्वालिटी का है, कौन सी किस प्रकार की गुणवत्ता का है, उसका मापन करने के लिए डॉट पर इंच देखा जाता है। एलसीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो एलसीडी की फुल फॉर्म होती है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले ये एलसीडी की फुल फॉर्म होती है। वीजीए, तो वीजीए की फुल फॉर्म होती है video graphic adapter, video graphic adapter. Dash से तात्पर्य, तो देखिए प्रिंटर से तात्पर्य एक ऐसी प्रणाली से है जिसमें कंप्यूटर के द्वारा प्राप्त परिणामों को कागज के ऊपर छापकर स्थायी रूप से उपयोगकर्ता के सामने उसको प्रस्तुत किया जाता है। तो प्रिंटर एक ऐसी प्रणाली होती है, मुद्रण यंत्र या इसको प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से किस समूह में केवल इनपुट डिवाइस है? केवल इनपुट डिवाइस, तो माउस है वो केवल इनपुट डिवाइस होती है, कीबोर्ड इनपुट होता है और स्कैनर भी इनपुट होता है। इसके अलावा इसमें प्रिंटर दे रखा है तो ये एक आउटपुट डिवाइस का उदाहरण होता है। माउस और कीबोर्ड तो इनपुट है, लेकिन प्लॉटर जो है वो आपका आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है और इसमें मॉनिटर है। केवल इनपुट डिवाइस का पूछा है तो ऑप्शन फोर्थ क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। यूपीएस इसकी फुल फॉर्म पूछी है तो देखिए अनइंटरप्रेटेड पावर सप्लाई, ये यूपीएस की फुल फॉर्म होती है। हार्डवेयर में क्या शामिल होता है? हार्डवेयर में क्या शामिल होता है? डाटा इनपुट और आउटपुट करने के लिए प्रयुक्त कंप्यूटर और उससे कनेक्टेड सभी साधन, ये सभी शामिल होते हैं आपके हार्डवेयर के अंतर्गत, ठीक है। किसी भी डाटा को इनपुट करना है और वहाँ से उसको आउटपुट करना है तो उसके अंतर्गत कंप्यूटर और उससे कनेक्टेड जो सभी साधन होते हैं वो हार्डवेयर में शामिल होते हैं। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं? एक तो होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इसके अलावा कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर मेमोरी, ये तीनों ही प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं। ट्रैक बॉल से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ट्रैक बॉल से संबंधित जो आप आपकी जो माउस होता है, माउस में जो बीच में आपका जो बटन होता है जो कि रोलिंग करता है उसको ट्रैक बॉल कहते हैं। उसके बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। तो ये एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है, बिल्कुल ये एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। यह है गेम खेलने के लिए उपयोग ली जाती है। देखिए यहाँ पर एक गेम है, गेम खेलने के लिए, तो इसको गेम खेलने के लिए उपयोग में नहीं लेते।
गेम खेलने के लिए जॉयस्टिक की का प्रयोग किया जाता है। ये एक पॉइंटिंग डिवाइस है, बिल्कुल ट्रैक बॉल जो होता है वो किसी भी अपन टेक्स्ट को पॉइंट करने के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो केवल फर्स्ट और थर्ड ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो देखिए टच पैड ये लोकेटर डिवाइस तो गलत है ये, ठीक है, टच पैड लोकेटर डिवाइस नहीं होता। माइक्रोफोन ये एक प्रकार का आउटपुट नहीं होता है बल्कि ये इनपुट डिवाइस का उदाहरण होता है। और मॉनिटर ये आउटपुट डिवाइस होता है, बिल्कुल होता है। कौन सा यहाँ पर सही नहीं है वो पूछा था, तो पहला और दूसरा ये दोनों ही आपको गलत दे रखे हैं। माइक्रोफोन जो होता है वो एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है, आउटपुट नहीं होता। एक कंप्यूटर पोर्ट उपकरणों से एक टुकड़े पर एक विशेष आउटलेट है जिसमें एक प्लग या केबल जुड़ती है। टीवी और मॉनिटर के लिए वीडियो स्रोतों से कनेक्ट करने के लिए निम्नलिखित कौन से पोर्ट का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए वीजीए पोर्ट का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दोस्तों 150 क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर चुके हैं। बाकी आगे के जो क्वेश्चन है 60 से 70 क्वेश्चन, उसके बारे में अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को आप शेयर कर देना ताकि उनको भी अपनी स्टडी में बेनिफिट मिल सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. God bless you all.